हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे West Indies versus South Africa के बीच 3 T20 के सीरीज के तीसरे मुकाबले की। और इस मुकाबले में सीधा 4 ग्रैंड लीग की टीम कॉम्बिनेशन बनाने वाला हूं और कोशिश करूंगा कि ये 4 टीम कॉम्बिनेशन में कोई एक टीम बेहतर रैंक कर सके। साथ ही साथ हर एक टीम में 3 से 4 ग्रैंड लीग का ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी यूज करके दिखाऊंगा, जिससे कि आपकी टीम अच्छी खासी रैंक कर सके। जैसा कि हमने पिछले मैच में 5 ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी बताया था और पांचों के पांचों बेहतर परफॉर्मेंस किए थे। क्लियर बता दिया था कि पावेल और हेनरिक्स को आप ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी बना सकते हो, क्योंकि इनका सिलेक्शन सेकेंड मैच में काफी लो जा रहा था, लोग पूरी तरह से इग्नोर कर रहे थे। इसकी वजह था कि जो पहला T20 match खेला गया था जिसमें स्टूब और अथांजी काफी बेहतर परफॉर्मेंस किए थे, सेकेंड मैच में इन्हीं दोनों का सिलेक्शन काफी हाई जा रहा था। साथ ही साथ बताया था कि कुछ बड़े प्लेयर फ्लॉप भी जाने वाले हैं, जिसे अपनी टीम से ड्रॉप आउट करके चलना है। वैसा ही हुआ, बस थोड़ा सा अपने से गलती हो गया था कि कुछ टीम में हमने फोर्ड को और किसी टीम में जोसेफ को हमने टीम में ट्राई किया, जिससे कि टीम गड़बड़ा गया था। यहाँ पे विलियमसन को भी हमने ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी में ही रखा था और लगभग सारे टीम में ट्राई भी किया था, तो अच्छी खासी रैंक आया था। बस गलती थोड़ा के कारण टॉप में टीम नहीं आया। आज ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करूंगा कि अपनी टीम टॉप में आ जाए, जिससे कि हम लोग अच्छे खासे अमाउंट को विन कर सके। जिसके लिए कुछ बड़े प्लेयर के बारे में बताऊंगा कि कौन से प्लेयर आज के मैच में फ्लॉप जा सकते हैं और ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी का कौन से प्लेयर भूमिका निभा सकते हैं। साथ ही साथ बताऊंगा कि कैप्टन वाइस कैप्टन का बेस्ट भूमिका कौन से प्लेयर निभाएंगे, जिसे अपने ग्रैंड लीग स्मॉल लीग की टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन बनाकर चलना है। ये वीडियो काफी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, बिना स्किप किए शुरू से अंत तक जरूर देख लेना और वीडियो को जल्दी से लाइक कर देना, क्योंकि आप लोगों के एक लाइक से काफी मोटिवेट मिलता है। लाइक जरूर कर देना। जो लोग अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं, चैनल सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को दबा देना, ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूं तो आपको सीधा नोटिफिकेशन में मिलता रहे। साथ ही साथ आपको बनी बनाई ग्रैंड लीग स्मॉल लीग की टीम चाहिए तो आप मेरा Telegram Join कर लेना, जहां आपको ग्रैंड लीग स्मॉल लीग की टीम तो मिलती ही है, साथ ही साथ मैच प्रिडिक्शन, कोई भी न्यूज अपडेट आते हैं, सारा इन्फॉर्मेशन आपको टेलीग्राम पे दे दिया जाता है, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में पिनअप कर दिया है। आप जाओ, आपको फर्स्ट कमेंट में जो पिनअप लिंक मिलेगा उससे मेरा Telegram Join कर लेना। सबसे पहले स्मॉल लीग की टीम बनाते हैं, उसके बाद आपको ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी और ग्रैंड लीग की टीम कॉम्बिनेशन बनाकर दिखाऊंगा, तो आप लोग वीडियो को जरूर देख लेना। सबसे पहले स्मॉल लीग टीम की बात करें तो विकेट कीपर में दो ऑप्शन है जो कि दोनों सेफ है। आप यूनिक टीम बनाना चाहो तो रिकल्टन को ट्राई कर सकते हो, ओपनिंग करते हैं, पूरी तरह से सेफ है, पूरा अपॉर्चुनिटी रहेगा और बेहतर हिटिंग करते हैं। वैसे इस सीरीज को ऑलरेडी वेस्ट इंडीज विन कर चुके हैं, तो इस मैच में आपको बदलाव भी देखने को मिल सकता है। हो सकता है यहाँ पे चार्लेस खेल रहा है तो यहाँ पे आपको या तो साई हॉप की जगह पे यहाँ पे अथानजी की जगह पे खेलते हुए नजर आ सकते हैं। तो ये दो प्लेयर की जगह पे कोई एक प्लेयर हो सकते हैं ड्रॉप, उसकी जगह पे चार्लेस आपको यूनिक प्लेयर खेलते हुए नजर आएंगे। ओपनिंग करते हैं, ग्रैंड लीग में आप ट्राई कर सकते हो, जबकि स्मॉल लीग में दो प्लेयर को लेकर जा रहा हूं जो कि इस मैच के लिए भी सेफ हैं और लगभग सारे ओपोनेंट लेकर आएंगे। ड्रॉप करने का रिस्क नहीं लेना, ग्रैंड लीग का कंडीशन को समझ लेना। वैसे इस मैच के लिए मैं अपनी टीम में पावेल को फिर से रखने वाला हूं, लेकिन इसका कंडीशन रहेगा वेस्ट इंडीज पहले बैटिंग करेंगे तभी अपने टीम में रखूंगा, नहीं तो इसकी जगह पे मैं अपने टीम में यहाँ पे इनको ड्रॉप करके स्टूब को रखूंगा। वैसे स्टूब बेहतर प्लेयर भी है और उस कंडीशन में हेनरिक्स को रख लूंगा। अगर पहले बैटिंग करते हैं वेस्ट इंडीज तो मैं अपनी टीम में पावेल को ही रखूंगा और पावेल को लेकर जा रहा हूं। वैसे अगले प्लेयर की बात करें तो माकरम को इस मैच में लगभग लोग इग्नोर करेंगे, लेकिन ये ऐसे प्लेयर हैं, एक तो पहले फर्स्ट डाउन बैटिंग करते हैं, बैटिंग का पूरा उम्मीद है आएगा ही आएगा। साथ ही साथ वेस्ट इंडीज की तरफ से 3 लेफ्ट हैंडर बैट्समैन है। देखो पिछले मैच में विलियमसन विकेट लिपटा दिए, जिसकी वजह से इनको विकेट नहीं मिला। वैसे ओवर फेंके थे, हो सकता है अगर एक भी विकेट मिल जाए और फर्स्ट डाउन बैटिंग करते हैं, बैट्समैन अच्छे हैं, अगर 20 से 25 रन भी बनाते हैं तो फिर आपका लॉस लग सकता है। तो इनको ड्रॉप करने का रिस्क नहीं लेना, बॉल करेंगे। हाँ, ड्रॉप करने का अगर रिस्क लेते हो तो रोस्टन चेस को पे ले सकते हो, क्योंकि देखो लगातार जो साउथ अफ्रीका के टॉप 7 प्लेयर हैं सारे के सारे राइट हैंडर हैं, ये है ऑफ ब्रेक बॉलर, तो ये बॉल करेंगे नहीं। उस कंडीशन में आप इनको ड्रॉप कर सकते हो। सिफर्ड बॉलिंग ठीक ठाक कर लेते हैं तो स्मॉल लीग के लिए ये सेफ हैं, आप इनके साथ जा सकते हो। अगले प्लेयर करूगर हैं, वैसे ग्रैंड लीग में इस पर आप रिस्क ले सकते हो। अभी तक जो 2 मैच हुआ है, एक मैच में इनकी बैटिंग से अच्छी खासी परफॉर्म आई है और दूसरे मैच में बॉलिंग से। वैसे एक मैच में ऐसा भी हो सकता है कि इनका बैटिंग ना आए और ऐसा भी हो सकता है कि विकेट ना मिले, तो इनको आप ड्रॉप कर सकते हो। इसका कंडीशन रहेगा जैसे कि यहाँ पे आपको बॉलिंग सेक्शन में बटमन है, बटमन ये ऐसे बॉलर हैं कि थोक में विकेट निकाल देते हैं। 3 से 4 अगर विकेट का उम्मीद कर सकते हो, captain vice captain grand league में बनाते हो तो इनके पहले सबसे पहले साई हॉप को ड्रॉप कर देना, लेकिन स्मॉल लीग में नहीं, ग्रैंड लीग में। तो ग्रैंड लीग का कंडीशन बताऊंगा। फिलहाल मैं स्मॉल लीग का सेफ टीम बनाकर चल रहा हूं, तो यहाँ पे जोसेफ को रखूंगा और यहाँ पे कोशिश करूंगा कि मैं अपनी टीम में फोर्ड को ले लूं अगर वेस्ट इंडीज पहले बॉलिंग कराते हैं। तो फिलहाल स्मॉल लीग की मैं सेफ टीम बनाया हूं। इस मैच में वैसे तो कैप्टन की बात करें तो जनरली लोग साई होप के साथ जाएंगे, मैं वाइस कैप्टन निकोलस पूरन को बनाऊंगा और कैप्टन आप चाहें तो या तो मार्करम को बना सकते हैं या आप बार्टमन को बना सकते हैं अगर साउथ अफ्रीका पहले बॉलिंग करते हैं। वैसे ज़्यादा सेफ है इस मैच के लिए आप मार्करम को ही बनाकर चले और यहाँ पे वाइस कैप्टन निकोलस पूरन को। तो ये स्मॉल लीग की टीम है, आप इस टीम को सेव करके आप कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर लेना। बाकी फाइनल टीम का वेट जरूर करना, जो कि आपको फाइनल टीम टेलीग्राम पे मिलती है। तो उम्मीद करते हैं कि आप मेरा Telegram Join कर लिए होंगे। अब चलते हैं ग्रैंड लीग पे और ग्रैंड लीग पे ही मैं आपको ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी, कैप्टन, वाइस कैप्टन और टीम कॉम्बिनेशन बनाकर दिखा देता हूं। अब सीधे ग्रैंड लीग की टीम कॉम्बिनेशन बनाते हैं। तो सबसे पहले कंडीशन समझो। देखो इस सीरीज को ऑलरेडी वेस्ट इंडीज विन कर चुके हैं और साउथ अफ्रीका पूरा अपना दमखम लगाने वाले हैं, क्योंकि इस सीरीज को अगर लॉस कर गए तो 3-0 से लॉस कर जाएंगे। तो ये पूरा दमखम लगाएंगे और कोशिश करेंगे मैच जीतने का। तो इसमें सबसे ज़्यादा पावर लगाएंगे इनके बॉलर। अब यहाँ पे देखो ग्रैंड लीग की टीम कॉम्बिनेशन बनाने के लिए आपको लॉजिक समझने होंगे। जैसे कि यहाँ पे हमने एक बड़ा बॉलर जो कि साउथ अफ्रीका की तरफ से हमने बटमन को ले लिया। अगर बटमन चल जाते हैं और ये 203 विकेट निकालते हैं तो वेस्ट इंडीज के टॉप ऑर्डर को खा जाएंगे। तो जिसमें सबसे अगर हायर सिलेक्शन परसेंटेज को देखा जाए तो यहाँ पे साई होप हो सकते हैं, क्योंकि एक देखा जाए ये ओडीआई के ठीक ठाक प्लेयर है, वैसे T20 दोनों मैच में बेहतर परफॉर्मेंस किए हैं तो लगभग लोग लेकर जाएंगे। ऐसा भी तो हो सकता है कि ये फ्लॉप हो जाए, तो फ्लॉप होंगे तो आप इनको ड्रॉप करते हो। अगर ये रियल में फ्लॉप हो जाते हैं तो आपकी टीम जो है वो रॉकेट के जैसा रैंक करने लगेगी, क्योंकि हमने इनकी टीम में बटमन को ले लिया है। दूसरे बॉलर आप यहाँ पे विलियम्स को ले लें, क्योंकि ये भी विकेट टेकर बॉलर हैं और बेहतर बॉलिंग करते हैं और स्टार्टिंग में बॉल करते हैं। और एक आप यहाँ पे यूनिक प्लेयर के तौर पर अगर ट्राई करना चाहो तो मफाका को ले सकते हो। देखो ये ऐसे प्लेयर हैं जो कि आपको पावर प्ले में बॉल करते हुए नजर आएंगे। जैसा कि हमने यहाँ पे शाई होप को ड्रॉप किया है, उसी तरह अथांजी को भी ड्रॉप किया है। तो पावर प्ले के बॉलर को लेना होगा। पावर प्ले में आपको मफाका और साथ ही साथ फॉर्चून जो कि बॉल करते हैं, तो इन दोनों में कोई एक को ट्राई करना होगा। एक तो ये आपके लिए ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी रहेंगे, तो फॉर्चून से ज़्यादा बेहतर जो है वो मफाका को समझ रहा हूँ, तो मैं इनको अपने टीम में ले रहा हूँ। तो वेस्ट इंडीज़ के दोनों टॉप ऑर्डर, एक तो शाई होप हो गए और दूसरा अथांजी हो गए, जिसको हमने ड्रॉप कर दिया है। तो ये वेस्ट इंडीज़ के पहले बैटिंग में होगा, तो हमने निकोलस पूरन को ले लिया। निकोलस पूरन ठीक ठाक प्लेयर है और ये इतना जबरदस्त T20 में खेलते हैं, अगर 10-20 बॉल भी खेल जाते हैं तो अच्छे खासे रन बना देते हैं। अब यहाँ पे कंडीशन समझो, अगर वेस्ट इंडीज़ के थोड़ा अगर रन क्लैश हुए, अगर उतना ज़्यादा रन नहीं बना पाए, तो जो साउथ अफ्रीका के जो टॉप ऑर्डर जो ओपनिंग करने वाले बैट्समैन हैं, जैसे कि दोनों मैच में ड्रॉप, दोनों मैच में फ्लॉप हुए हैं, लोगों का सिलेक्शन पूरी तरह से इग्नोर है, तो ये आपका ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी हो जाएगा, क्योंकि सामने वाला टीम अगर रन कम बनाए तो सामने जो इनके जो कॉन्फिडेंस बढ़ जाएंगे या आसानी से रन बना देंगे। तो आपके पास कई सारे ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी आपके टीम में हो गए। अब जब वेस्ट इंडीज के टॉप ऑर्डर फ्लॉप होंगे तो फिर मिडिल के बैट्समैन जैसे कि पावेल हैं, फिर से इनका परफॉर्म आ जाएगा। इसकी जगह पे आप पावेल को या रूटर फोर्ड को आप ट्राई कर सकते हो, क्योंकि ये भी पावेल के बाद बैटिंग करते हैं और ये भी आपके लिए बेहतर साबित हो सकते हैं। तो एक ही मैच में सारे प्लेयर को ट्राई नहीं करूंगा, मैं अलग अलग टीम में ट्राई करूंगा। तो इस तरह से आप प्लेयर को ट्राई कर सकते हो। उसी तरह ये मान लेते हैं कि चलो साउथ अफ्रीका का जिस तरह से टीम क्लैश हो रहा है, अगर टीम क्लैश हो जाता है तो उस कंडीशन में आप डसन को एक यूनिक प्लेयर के तौर पर ट्राई कर सकते हो, जो कि आपकी ग्रैंड लीग की यूनिक टीम बनेगी। और यहाँ पे मैं अपनी टीम में माकरम को फिर से अपनी टीम में ट्राई कर रहा हूँ, क्योंकि इस मैच में सेफ के तौर पर इनको ट्राई कर रहा हूँ, जिस तरह से हमने निकोलस पूरन को ट्राई किया है। इस कंडीशन में एक बड़ा रिस्क लूंगा और यहाँ पे सिफर्ट को ड्रॉप कर दूंगा। सिफर्ट की बैटिंग उतना हो सकता है वेस्ट इंडीज के पहले बैटिंग में आ जाए, वैसे उम्मीद नहीं कर रहा हूँ कि ये बैटिंग से बेहतर परफॉर्मेंस कर सकते हैं। आप एक यूनिक प्लेयर रोस्टन चेस को ले सकते हो, या आप चाहें तो करूगर को ड्रॉप करके यहाँ पे सिफर्ट को भी ट्राई कर सकते हो। तो हमने सिफर्ट को ले लिया। अब यहाँ पे इनकी बॉलिंग थोड़ा स्ट्रांग हो गया वेस्ट इंडीज का भी, तो वेस्ट इंडीज में आपको यूनिक करना है तो जोसेफ को फिर से, या जोसेफ की जगह पे आप फोर्ड को ट्राई कर सकते हो। तो आप देख सकते हो टीम का प्रीव्यू, टीम के प्रीव्यू में आपको काफ़ी यूनिक टीम देखने को मिलेगा। वैसे बॉलिंग की बात करें तो ये दो बॉलर का तो लगभग लोग पिक कर ही रहे हैं। यहाँ पे हमने मफाका को ट्राई किया हूँ जो कि आपके लिए यूनिक है, साथ ही साथ पावेल हो गया, यहाँ पे डसन हो गया और साथ में रिकल्टन हो गया। तो टोटल आपके पास 4 ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी होंगे जो कि आपके लिए काफ़ी हैं और ये आपके लिए बेहतर करा के दे सकते हैं। तो ये आपकी ग्रैंड लीग की टीम है। अब देखो वेस्ट इंडीज का जब टीम क्लैश हुआ है, यहाँ पे निकोलस पूरन को लिया हूँ, तो ये हो सकता है कि ये एक लंबा पारी खेल जाए, तो आप या तो इनको कैप्टन या वाइस कैप्टन बना सकते हो या इनको कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। अब यहाँ पे देखो, या तो आप किसी बॉलर जैसे कि हमने बटमन को बनाया, बटमन को आप कैप्टन वाइस कैप्टन बना दो और इन दोनों में कोई एक को वाइस कैप्टन बना दो, तो ये आपकी एक ग्रैंड लीग की टीम हो गई जो कि लगभग यूनिक टीम हो गई। अगर इन टीम का जांच भी करोगे तो अंडर आपके 1000 रैंक के अंदर में आ जाएगा। ये बेहतर टीम है। वैसे इस टीम से आपका लॉस भी लग सकता है क्योंकि पूरे लॉजिक पे लगाया हूँ और कई सारे रिस्की प्लेयर है, लेकिन मेरे हिसाब से बेहतर प्लेयर है प्रेडिक्शन के हिसाब से। तो ये इस टीम को आप सेव कर लेना और ग्रैंड लीग में ट्राई कर। अब एक कंडीशन लगाते हैं कि कभी कभी ऐसा होता है कि एक टीम के टॉप 4 प्लेयर काफ़ी बेहतर परफॉर्मेंस करते हैं, तो वेस्ट इंडीज़ के टॉप 4 प्लेयर को आप ले सकते हो। यहाँ पे आप अतानजी और साथ ही साथ पॉवेल को ले लोगे तो साउथ अफ्रीका वेस्ट इंडीज़ के टॉप 4 प्लेयर आ गए जो कि बैटिंग से बेहतर परफॉर्मेंस कर सकते हैं। तो इनकी तरफ से कुछ बड़े प्लेयर जिसका सिलेक्शन काफ़ी हाई जा रहा है उसको आप ड्रॉप कर सकते हो। तो यहाँ पे हमने विलियम्स को ड्रॉप किया, वैसे बैटमैन को हमने कॉमन प्लेयर को रखा है जो कि लगभग टीम में ट्राई कर सकते हो। तो यहाँ पे वेस्ट इंडीज़ के बॉलर फेवरेट हो जाएंगे। वैसे इसमें ये देखना है कि कौन कौन से प्लेयर साउथ अफ्रीका की तरफ से बेहतर परफॉर्मेंस कर सकते हैं। तो इनमें मैंने हेंड्रिक्स को रखा है और साथ ही साथ आप चाहें तो स्टूब को ट्राई कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे हमने क्रूगर और साथ में माकरम को रखा है, रूटर यहाँ पे सिफर्ट को बॉलिंग सेक्शन में, क्योंकि हमने फेवरेट जो है वेस्ट इंडीज़ को बना दिया है और वेस्ट इंडीज़ की तरफ से काफ़ी बेहतर परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि दो बॉलर को हमने लिया है सिफर्ट के साथ और इनके टॉप 4 को लिया है। तो टॉप 4 में ज़्यादा विकेट गिरेगा नहीं, जिसमें हमने यहाँ पे बैटमैन और माकरम को लिया है, क्रूगर है, तो ये 3 बॉलर विकेट निकाल सकते हैं, जबकि ये दो प्लेयर बैटिंग से भी सपोर्ट देते हैं। तो ये जो है वेस्ट इंडीज़ के फेवर में टीम आ गया है। इसमें आप चाहें तो अखिल हुसैन को ट्राई कर सकते हो, तो आपकी और ज़्यादा यूनिक टीम बन जाएगी। इसमें कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो कैप्टन जो है आपको कोई ऐसे प्लेयर जैसे कि फोर्ड हो गए, फोर्ड को कैप्टन बना सकते हो, और वाइस कैप्टन जैसे कि साई होप हो गए तो साई होप को वाइस कैप्टन बना सकते हो। तो ये आपकी सेकेंड ग्रैंड लीग की टीम हो जाएगी। उसी तरह मैं तीसरे ग्रैंड लीग की बात करूँ तो यहाँ पे साउथ अफ्रीका को फेवर दे रहा हूँ, रिकल्टन को अपने टीम में रखा हूँ, साथ ही साथ हेंड्रिक्स को रखूंगा और यहाँ पे स्टूब हो गए, और साथ ही साथ आप चाहें तो यहाँ पे डसन को रख सकते हो। अब यहाँ पे थोड़ा आपको यूनिक टीम बनाने के लिए यहाँ पे आप रोस्टन चेस को रख सकते हो और रोस्टन चेस की जगह पे यहाँ पे एक बड़ा रिस्क हो जाएगा सिफर्ड, और सिफर्ड को हमने ड्रॉप कर दिया। माकरम को फिर से कॉमन रखा है। बॉलिंग सेक्शन में देखोगे तो यहाँ पे बटमन को रखा है और यहाँ पे जी मोटी को अपनी टीम में ले लूंगा जो कि आपका ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी भी रहेंगे और वेस्ट इंडीज के काफ़ी बेहतर बॉलर हैं। अभी तक दोनों मैच में एक मैच में विकेट मिला है लेकिन उस तरह से सफल नहीं रहे हैं, ड्रीम टीम में हिस्सा नहीं बन पाए हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैं काफ़ी ज़्यादा यूनिक टीम बना दिया हूँ जो कि आपके लिए काफ़ी यूनिक टीम देखने को मिलेगा। और यहाँ पे मैं अपनी टीम में अखिल हुसैन को ट्राई कर दिया हूँ जो कि आपकी टीम पूरी तरह से यूनिक है। ये पूरी की पूरी साउथ अफ्रीका के फेवर में हो गए। आप एक बैट्समैन जो कि वेस्ट इंडीज की तरफ से ले सकते हो, या तो निकोलस पूरन को ले सकते हो या पावेल को ले सकते हो, क्योंकि कोई एक प्लेयर तो बेहतर परफॉर्मेंस करेंगे ही करेंगे। तो हो सकता है रिकल्टन की जगह पे मैं पूरन को ही ले लूँ। तो आप देख सकते हो ये मेरी चौथी टीम है जो कि साउथ अफ्रीका, क्योंकि एक टीम वेस्ट इंडीज के फेवर में बनाया हूँ और एक जो है वो क्रॉस टीम है वो साउथ अफ्रीका के फेवर में बनाया हूँ। तो ये दोनों टीम के कंडीशन है। अगर साउथ अफ्रीका की टीम क्लैश करती है तो वो टीम काम कर सकती है, अगर वेस्ट इंडीज की टीम क्लैश करती है तो आपकी ये टीम काम कर सकती है। कैप्टन वाइस कैप्टन देख लेना, यहाँ पे जिसकी टीम पहले बैटिंग करते हैं उनके बॉलर को कैप्टन वाइस कैप्टन कर देना। वैसे इस मैच में देखोगे कि यहाँ पे बॉलर को भी फेवर दिया हूँ वेस्ट इंडीज़ के, रोस्टन चेस को काफ़ी यूनिक किया हूँ। यहाँ पे भी आपके पास काफ़ी यूनिक प्लेयर हैं जो कि काफ़ी लो सिलेक्शन देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे भी 4 प्लेयर हैं और लगभग ये 4 प्लेयर इस तरह के लगभग सारी सभी टीम में ट्राई कर रहा हूँ। वही हम चौथे ग्रैंड लीग की टीम की बात करें तो आप टीम का प्रीव्यू देख सकते हो। विकेट कीपर में हमने पूरन को रखा है जो कि लगभग सेफ है। यहाँ पे रूटर फोर्ड जो कि काफ़ी यूनिक कर दिया हूँ। उसी तरह डसन को भी लोग इग्नोर कर रहे हैं, डसन भी T20 में ठीक ठाक प्लेयर हैं और बैटिंग ऑर्डर भी काफ़ी ठीक है। तो यहाँ पे हेनरिक्स को हमने कॉमन प्लेयर रखा है। यहाँ पे दो बड़ा रिस्क लिया है, एक तो आपको माकरम हो गए और दूसरा प्रोगर हो गए, तो दो प्लेयर पे रिस्क लिया है हमने। पूरी की टीम पूरी यहाँ पे बॉलिंग सेक्शन में टीम बना दिया। यहाँ पे ये मानते हैं क्योंकि इस ग्राउंड पे ऐसा भी हुआ है कि स्टार्टिंग के 6-7 मैच जो है 150 के अंदर खेला गया है। तो अगर उस तरह का कंडीशन होता है तो मैच पूरा बॉलिंग सेक्शन में आ जाएगा। और बॉलिंग में आप कैप्टन बनाना चाहो वेस्ट इंडीज़ की तरफ से तो अखिल हुसैन को बना सकते हो, क्योंकि अभी तक इनको उस तरह का विकेट थोक में नहीं मिला है जिस तरह से यहाँ पे विलियम्स और यहाँ पे जोसेफ को लगातार विकेट मिल रहा है। तो लोग इन दोनों को कैप्टन वाइस कैप्टन बनाएंगे। आप अखिल हुसैन के साथ आप चाहें तो यहाँ पे हेनरिक्स को वाइस कैप्टन कर सकते हैं, तो ये आपके लिए यूनिक रहेगा। या ऐसा भी कर सकते हैं कि आप बटमैन को वाइस कैप्टन बना दें या आप मफाका को यहाँ पे ट्राई करके उनको वाइस कैप्टन बना दें, क्योंकि पावर प्ले में वो भी बॉल करते हैं और पावर प्ले के बॉलर ज़्यादा बेस्ट रहेंगे। जो टीम पहले बैटिंग करते हैं उनका जो है स्टार्टिंग में विकेट गिरता है और अभी तक आपने देख लिया कि दोनों टीम में जो टीम पहले बैटिंग की है तो स्टार्टिंग में विकेट गिरा ही गिरा है। पहले मैच में साउथ अफ्रीका वैसे तो बारिश के कारण पूरी टीम क्लैश कर गए थे। सेकेंड मैच में वेस्ट इंडीज बैटिंग की है पहले, तो सेकेंड मैच में वेस्ट इंडीज के भी स्टार्टिंग में 50 के अंदर में विकेट गिरा है, तो इस मैच में भी गिर सकता है। तो ये टीम पूरी फेवर बॉलिंग को है। आप या तो दोनों बॉलर को कैप्टन वाइस कैप्टन बना दें या कैप्टन के साथ बैट्समैन के साथ बॉलर को कैप्टन वाइस कैप्टन बना दें। तो ये 4 टीम जो है ये इनिशियल है। फाइनल टीम के लिए आप मेरा Telegram Join कर लेना, जहां आपको फाइनल टॉस के बाद जो एक्सपर्ट लोग पिच रिपोर्ट बताते हैं उसके बेस पर 4 ग्रैंड लीग की टीम कॉम्बिनेशन बनाकर दे दूंगा, जिससे आप अपने टीम को टॉप करा सकते हो। तो आप सिंपल सा जाओ डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मेरा Telegram जरूर ज्वाइन कर लेना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक कमेंट कर देना। Okay, thank you.